Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान दो रंग का sweater डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स। इस डिज़ाइन को फ्रेंड्स हम किसी भी कार्डिगन में डाल सकते हैं। बच्चों के कार्डिगन में, लेडीज़ sweater में, किसी में भी डाल सकते हैं। डबल कलर का है, baby girl baby boy के किसी भी sweater में बहुत अच्छा लगेगा। तो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और वीडियो को लाइक करिए अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। इस डिज़ाइन को डालने के लिए हमने चार से गुणा होने वाले फंदे लेने हैं, चार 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 करके। तो मैंने यहाँ पे डाले हैं बीस फंदे, पाँच चौके बीस, ठीक है। और इसको हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने ऐसे ही उल्टी उल्टी सिलाइयाँ लगा दी है। ये मेरी यहाँ पे सीधी तरफ है, ये उल्टी तरफ से मैं स्टार्ट करूँगी इसको। दूसरा कलर मैंने पीला लगाया है। तो उल्टी तरफ से पहली सिलाई इसकी हम शुरू करेंगे। देखिए यहाँ पे मैंने एच का फंदा नहीं लिया है, तीन फंदे इस तरह से उल्टे बनाएंगे। देखिए एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे। ये देखिए तीन फंदे उल्टे, फर्स्ट रो है उल्टी तरफ से ये हमारी, तीन फंदे उल्टे, एक फंदा स्लिप करेंगे, तीन फंदे उल्टे, ये देखिए एक फंदा स्लिप करेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए हमारी सिलाई में जितने भी फंदे होंगे हम इसी हिसाब से बनाएंगे। तीन फंदे उल्टे और एक फंदा स्लिप करेंगे। यहाँ का फंदा है इसको हम बना लेंगे, इसका फंदा लास्ट का है। तो देखिए अब सेकंड तरफ से ये देखिए फ्रेंड्स, सेकंड सिलाई दूसरी तरफ से पहला फंदा हमने स्लिप किया और जो फंदे हमने उल्टे बुने थे उल्टी तरफ से उनको हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए दूसरी सिलाई है सीधी तरफ से, ये सीधे बुने और जो स्लिप किया हुआ फंदा है उसको स्लिप करेंगे, जिसको बुना है उसको बुनेंगे इस तरह से सीधा, और जो स्लिप किया है उसको स्लिप करते जाएंगे। तो ये हमारी सेकंड रो है, इसको हम ऐसे ही बना लेंगे। जो बुने हुए फंदे हैं उनको सीधा बुनेंगे, जो उल्टी तरफ से उल्टे बुने थे सीधी तरफ से सीधा बुनेंगे, और जो स्लिप किया हुआ फंदा है उसको स्लिप करेंगे।
ये देखिए, तीसरी रो हमारी उल्टी तरफ़ से। अब हम यहाँ पे धागा चेंज करेंगे। एक फंदा स्लिप क्या बोलते, सीधा बुनेंगे। ये देखिए, ये फंदा सीधा बुना, एक फंदा उल्टा। यहाँ पे हम पूरी रो ऐसे ही बनाएँगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। तीसरी रो है फ्रेंड्स, देखिए इसको हम पूरा इसी तरह से बनाएँगे, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। दूसरी रो हमने सेम टू सेम जैसे हमने पहली रो बनाई थी उसी तरह से बनाई है। और अब हम तीसरी रो बनाएँगे, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा एक फंदा सीधा, तो पूरी रो हम ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब चौथी रो में देखिए सारे फंदे को हम सीधा सीधा बुन लेंगे, इस तरह से सभी फंदों को सीधा सीधा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स इसको भी हम बुन लेते हैं। पूरी सिलाई चौथी रो है, इसको सबको सीधा सीधा ही बुनना है। ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई और डिज़ाइन भी हमारा कंप्लीट हो गया। ये देखिए दिख रहा है डिज़ाइन हमारा। अब हम देखिए यहाँ पे थोड़ा सा चेंज करेंगे। पांचवी सिलाई में हम क्या करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, इसको हम उल्टा बनाएंगे। ये देखिए, और एक स्लिप करेंगे। इसके बाद देखिए जो ये तीन फंदे दिख रहे हैं ना यहाँ पे, इनको हम दूसरे कलर से बनाएंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये पहला फंदा उल्टा बनाया, ये वाला स्लिप किया और ये जो आगे के तीन हैं इनको हमने उल्टा बनाना है। फिर ये फंदा स्लिप किया, फिर वैसे ही जैसे हमने स्टार्ट किया था अपना पैटर्न। तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा ऊपर करके फिर आपको बताती हूँ कैसे बनाना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इन्हीं फोर रो को रिपीट करके हमारा पैटर्न कितना सुंदर बन के आया है। देखिए ऐसे लगता है जैसे तितली की तरह बना हुआ है डिज़ाइन। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान है, कोई भी इस डिज़ाइन को बना सकता है। चार रो का ही है डिज़ाइन। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें अगर आपको अच्छी लगती है तो, और शेयर ज़रूर करें। देखिए ये राइट साइड से है और ये देखिए उल्टी तरफ से इस तरह से है। इसमें ज़्यादा ऊन भी नहीं लगती है, बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है बनाना, लेकिन बहुत ही सुंदर बन के आता है। देखिए कितना सुंदर बन के आया है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलती हूँ एक और नई डिज़ाइन के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।